आवाज दो, आवाज दो, जोशीमठ को बसाना है। हम सबका एक ही लक्ष्य, एक ही नारा,
उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा है। चाहे हमारा छात्र युवा हो, चाहे हमारे आंदोलनकारी साथी हो, पत्रकार साथी हो, बुद्धिजीवी वर्ग है, हर साथी हमारा आज उस पीड़ित जनता के साथ खड़ा है।
बीते पंद्रह दिनों के कवरेज में राहत या सुकून नहीं कहूँगी, लेकिन कम से कम थोड़ी सी एक संतुष्टि इस बात की ज़रूर रही कि जोशीमठ जो अकेले अपनी मुश्किलों में घिरा था, उसकी तरफ देश विदेश की नज़रें गई हैं। जो पहाड़ी उत्तराखंड में बसे हैं, जो देश के बाकी हिस्सों में बसे हैं और जो विदेशों में बसे हैं, वो भी जोशीमठ को करीब से देख रहे हैं। संकट इस वक्त सिर्फ ये नहीं है कि जोशीमठ डूब जाएगा, संकट इस वक्त ये भी है कि ये पुनर्वास लोगों का, कि वो सुरक्षित स्थानों पर जाएं, किसी आपदा से कम नहीं है। जोशीमठ वासियों को लगता है कि अगर एक बार घर छोड़ दिया तो अगला ठिकाना कहाँ होगा, इनकम का सोर्स क्या होगा, बच्चे कहाँ जाएंगे, कैसे पढ़ेंगे, बेजुबान मवेशियों का क्या होगा। बैंक के जिस लोन से उन्होंने अपने घर, रेस्टोरेंट, छोटे-छोटे होटल और होम स्टे बनाए हैं, उसकी ईएमआई और किस्त कैसे जाएगी, और क्या गारंटी है इस बात की कि जहां पर वो जाएंगे वहां की ज़मीन नहीं धंसेगी। जो महिलाएं गर्भवती हैं उनका क्या होगा, वो महिलाएं जिन जो अभी प्रसव से गुजरी हैं या जिनके बच्चे अभी एक से छः महीने वाली उम्र के हैं, गोद में लिए नन्हे बच्चों को वो कहाँ जाएंगी। एक फरवरी से स्कूल खुल जाएंगे, बोर्ड के एग्ज़ाम हैं। ये तमाम चिंताएं ऐसी हैं जो जोशीमठ वासियों को सांस लेने नहीं दे रहे, क्योंकि जोशीमठ में ही बसे चाई गांव में 2007 में बड़ी दरार आई और भारी भूस्खलन हुआ। तय हुआ कि पूरा गांव शिफ्ट करना होगा। स्थानीय लोग बताते हैं कि चाई गांव के जिन लोगों के पास जोशीमठ के मारवाड़ी में जमीनें थी, वो वहां पलायन कर गए और मारवाड़ी भी दरक गया। चाई गांव की घटना संभवतः जोशीमठ में पहली बड़ी भूगर्भीय हलचल थी। चाई गांव का भूगर्भीय सर्वे तो हुआ, लेकिन उससे कोई सबक नहीं लिया गया और यही वजह है कि आज एक बार फिर लोग 2007 से लेकर 1970 के दशक में जो हुआ उन घटनाओं को याद कर रहे हैं। आज यहाँ पर लोगों के बीच पहुंचकर एक और बात पता चली, इतिहास कैसे अपने आप को दोहराता है, ये घटना अपने आप में बताती है। और जो लोग इतिहास से सबक नहीं लेते, दुर्भाग्य उनका इंतज़ार कर रहा होता है फिर किसी दूसरी दुर्घटना के लिए। 1970 के दशक में कुछ ऐसा हुआ है इसी इलाके में, और वहाँ से भी लोग अपने घर परिवारों को छोड़कर यहाँ जोशीमठ एक सुरक्षित पनाह सोचकर आए।
लेकिन उन्हें क्या पता था कि 1970 में तो विस्थापित यहाँ हुए, लेकिन 2022 में, 2023 में फिर एक और दुर्घटना या कहें हादसा या कहें एक परेशानी उनका इंतज़ार कर रही है। सेमवाल जी इस वक्त हमारे साथ हैं। नमस्ते सर, आप लोगों की फैमिली सत्तर के दशक में किस एरिया में बसती थी यहाँ पर?
अ, मैम अगर हम 1970 या 71 की बात करें तो सबसे पहले एक अलकनंदा नदी के तट पर एक सेमा गांव है, वहाँ पे हम लगभग 14 से 15 परिवार रहते थे और उन परिवारों का वहाँ पे रहने का कारण ये था कि खेती बाड़ी हमारी सब लोगों की वहीं पे थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन बताया जाता है कि हमारे जो पूर्वज थे उन्होंने हमको ये बताया कि 71 के और 72 के दशक में एक बाढ़ आई थी और उस बाढ़ की वजह से जो हमारा निचला इलाका था वो बिल्कुल कट चुका था।
हम्म। हम्म।
और आपने सुना होगा, आप अगर देखेंगे तो एक बेला कूची नामक एक जगह थी यहाँ से बद्रीनाथ हाईवे पर टंगड़ी के पास, तो वहाँ भी पूरा मार्केट था।
हम्म। हम्म। हम्म।
बद्रीनाथ जब लोग जाते थे तो वहाँ पे रुकते थे, यात्री वहाँ रुकते थे, लेकिन वो भी पूरा बह चुका था। उसके बाद लगातार जोशीमठ के नीचे का तट लगातार चलता गया, टूटता गया, बहता गया। उस समय भी हम लोगों ने बहुत कोशिश की कि उसको सेफ्टी किया जाए, लेकिन नहीं हो पाया। उसके बाद जो जहां हम अभी हैं, ये हमने हमारे पूर्वजों ने, हमारे दादा, हमारे जो भी पिताजी लोग थे, उन्होंने ये ज़मीन यहाँ पे ख़रीदी है, तो हम यहाँ पे आ गए फिर, क्योंकि जब गवर्नमेंट ने उस समय ध्यान नहीं दिया तो लोगों ने अपना अपने हिसाब से ले लिया।
हम्म। हम्म। अपने हिसाब किताब खुद ही बनाया। हम्म।
और इसके अलावा आपको एक बड़ी बात और बताऊंगा कि हम में से कुछ लोग ऐसे थे जो भट्ट परिवार अभी भी उन्होंने गोपेश्वर में अपनी मकान बना ली, वो चले गए।
हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन आज भी हम लोग वहाँ पे, हमारा जो कहते हैं कि पहाड़ों में आपको पता है कि लोग हर कोई देवी देवताओं को बहुत ज़्यादा मानता है, तो हमारा जो पौराणिक जो मंदिर है, माँ भुवनेश्वरी का जो मंदिर है वो वहीं है। वहाँ पे भी भूदशा हो रहा है, हम लेकिन उस मंदिर में जाते हैं, वहाँ पूजा अर्चना सारी चीज़ें करते हैं, क्योंकि उनका स्थान वहीं पर, हम उनको उठा के भी कहीं नहीं ले जा सकते हैं।
क्योंकि उनका उनका स्थान क्योंकि वही है ना। हम्म।
लेकिन अब आप देखिए कि लगभग पचास से बावन साल हो चुके हैं इस पूरे घटनाक्रम को, और एक बार फिर से वही इतिहास दोहराया जा रहा है जोशीमठ में।
वही बात हो गई ना कि पहले आपकी जो पुरानी पीढ़ी थी उसने वो संकट देखा, आप लोग सुरक्षित भविष्य के लिए यहाँ आए, अब आप फिर ये संकट देख रहे हैं।
जी।
और ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि शायद जो सबक वहाँ से लिए जाने चाहिए थे, जिनको इम्प्लीमेंट किया जाना चाहिए था। और यहाँ पर मैं ज़रूर जिक्र करना चाहूँगी, 1976 में mishra committee report देती है जोशीमठ को लेकर, और जिसमें कैटेगोरिकली ये कहा जाता है कि किसी भी तरह का निर्माण या जोशीमठ को और टच किया जाना वहाँ पर, और अ, अ, निर्माण को भी मैं इस इस तरह से कहूँ कि एक होता है प्लान्ड तरीके से कुछ चीज़ हो रही है हर तरह के पहलुओं को समझकर, अगर ऐसा कुछ हुआ तो जोशीमठ खत्म हो जाएगा, कोई बचा नहीं पाएगा।
जी जी
ये 76 में हुआ, आज हम 2023 जनवरी में यहाँ खड़े हैं।
जी।
मतलब 76 में भी हम उस बात को नहीं समझ पाए जिसकी कीमत यहाँ पर मेरे ख्याल से बीस हज़ार की आबादी जोशीमठ में रहती है, और 20 से पच्चीस हज़ार की आबादी यहाँ रहती है, और वो 20 से पच्चीस हज़ार की आबादी आज इसकी कीमत चुका रही है।
अ, जी बीस बीस से पच्चीस हज़ार के आस।
आप मुझे ये बताइए कि जब जब उस समय लोग यहाँ पर शिफ्ट हुए थे, आप क्योंकि आप स्थानीय हैं, क्या अंडरस्टैंडिंग है आपकी? आपको लग रहा है कि अब सरकार ने भी ये मान लिया है कि अब कुछ नहीं हो सकता, अब ये छूटना ही है या ये डूबना ही है, सिर्फ हर कोई कहने से बच रहा है?
जी, ऐसा नहीं कह सकते हैं कि यहाँ पे बहुत कुछ नहीं हो सकता है अभी भी। देखिए, जिस पॉसिबिलिटी बिल्कुल है।
अच्छा, पॉसिबिलिटीज़ आपको लग रहे हैं? हाँ।
मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि जहाँ हम इस समय जोशीमठ की हम जो बात कर रहे हैं वो एक ग्लेशियर के ऊपर बसा हुआ नगर है। गवर्नमेंट ने यहाँ सबसे बड़ी लापरवाही ये की है कि यहाँ पे जिस तरीके का निर्माण कार्य हुआ, अनियोजित विकास जिसे हम कह सकते हैं कि बड़े-बड़े होटल बना दिए, बड़े-बड़े मकान बना दिए, जबकि मिश्रा आयोग जो आप कह रही हैं कि मिश्रा आयोग, मिश्रा आयोग ने ये कहा था कि यहाँ पे आप एक मंजिला मकान आप सीमेंट वाला बना सकते हैं, लेकिन उसका जो टॉप बनाएंगे उसको आप हल्का रखेंगे, यानी कि टीन सेट बनाएंगे।
हम्म, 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 हम्म,
लेकिन लोगों ने ऐसा नहीं किया, लोगों ने तीन मंजिला चार मंजिला मकान बनाते चले गए।
हम्म,
अब वो नीचे की तरफ जब धंस रहा है तो जो सबसे नीचे का माला है वो पहले नीचे खिसक रहा है और उसके बाद जो तीन मंजिल है अन्य वो खिसक रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
अगर गवर्नमेंट चाहे, अगर इसको सुरक्षित करना है तो सबसे पहले तो एक जो अनियोजित विकास है उसको रोकना, फिर जो जल विद्युत परियोजना जिसका बार बार जिक्र हो रहा है कि उससे खतरा है, उसके कार्य को, उसकी सुरंग को देखना और उसको रोकना।
हम्म, हम्म,
इसके अलावा जो सड़कों का जो जाल यहाँ पे बुना जा रहा है, अलग अलग जगहों से सड़क बनाई जा रही है, उसको भी रोकना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है एक प्रॉपर प्लान के तहत।
हम्म, हम्म,
और मिश्रा आयोग की रिपोर्ट में मैं आपको एक चीज़ कहना चाहूँगा कि उन्होंने यहाँ पे एक पहला जो किया था कि आप यहाँ पे बड़ा घर नहीं बनाएंगे, दूसरा आप सेफ्टी वॉल बनाएंगे, ड्रेनेज सिस्टम को आप ठीक करेंगे, इसके अलावा आप यहाँ पे इतना बड़ा वृक्षारोपण करेंगे प्रत्येक क्षेत्र में ताकि ये ज़मीन जकड़ी रहे और ज़मीन खिसके ना।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन इसका पूरा उल्टा जोशीमठ में हुआ, एक भी काम और एक भी व्यवस्था, या हम ये कह सकते हैं कि गवर्नमेंट ने जिस तरीके से लापरवाही की है उसका खामियाजा आज हमको भुगतना पड़ रहा है, जोशीमठ नगरवासियों को भुगतना पड़ रहा है।
हम्म,
अगर अभी भी अगर देखें किसी भी क्षेत्र को छोड़ना इतना आसान नहीं होता है, हम अपना घर नहीं छोड़ सकते हैं, ये सीधी सीधी बात है।
हम्म, सही बात है। हम्म,
क्योंकि आ, मैं अगर किसी चीज़ से जुड़ा हुआ हूँ तो अपने घर से सीधे अपने खेत खलियानों से, हम ये चाहते हैं, लोग ये चाहते हैं कि ये सारी सिस्टम को सुधारा जाए और वृक्षारोपण से लेकर जो ड्रेनेज सिस्टम है, जहाँ जहाँ सीवरेज की जो समस्याएं हैं उसको ठीक किया जाए, तो हो सकता है कि नगर कुछ और साल टिक जाए, लेकिन फ्यूचर फिर वही है कि फ्यूचर में भी यहाँ खतरा बरकरार रहेगा, ये आने वाले समय में भी आपको दिखेगा।
हम्म, हम्म, हम्म। देखिए, ये सारी बातें जो अभी सेमवाल जी ने बताई हैं, ये वही इंसान बता सकता है जिसने या जिसकी पीढ़ियां यहाँ पर गुजरी हैं, पुराने लोग यहाँ थे, वर्तमान पीढ़ियाँ हैं, आने वाला भविष्य उनका यहीं से जो है आगे निकलेगा। लेकिन संकट की घड़ी है, पर फिर भी अभी उम्मीद जता रहे हैं कि अभी भी कुछ है जिसे बचाया जा सकता है, बशर्ते कम से कम अब सबक ले लिए जाएं।